दोस्तों इस video में बात करने वाले हैं GRASS MINING को लेके। GRASS MINING से रिलेटेड काफ़ी सारे अपडेट्स आए हुए हैं जो कि मैं आपको ऑलरेडी टाइम टू टाइम अपने टेलीग्राम चैनल पे भी शेयर करता हूं। लेकिन स्पेशली बात करने वाले हैं इस video में कि भाई अगर आपका GRASS MINING अकाउंट ओपन नहीं हो रहा है, काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है कि उनका अकाउंट यहाँ पे ओपन नहीं हो रहा है, या फिर वो लिखा आ रहा है you are not registered with us, तो क्या उसका सॉल्यूशन है उसके बारे में भी इस video में हम बात करेंगे। video ओवरऑल बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, video को एंड तक देखिएगा। तो दोस्तों अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे आते हो और यहाँ पे आके सर्च करते हो ग्रास, तो आपको ग्रास से रिलेटेड काफ़ी सारे अपडेट्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि रिसेंटली हमने अपडेट किया था कि ग्रास का जो इपोच सेवन था वो यहाँ पे इंड हो चुका है, और इसके बाद क्या है तो इपोच सेवन जैसे कि इंड हो चुका है और यहाँ पे a snapshot has been taken and it will be used to determine eligibility in the upcoming airdrop, यानी स्नैपशॉट ऑलरेडी ले लिया गया है। ये स्नैपशॉट डिटरमाइन करेगा कि आप Airdrop के लिए एलिजिबल हो या फिर नहीं हो, आपको Airdrop मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। और यहाँ पे इन लोगों ने ये भी बोला था कि we will provide details on how you can check your airdrop eligibility and share more information about the token mix. तो ये बहुत जल्द हमें Airdrop का एलिजिबिलिटी चेकर भी लाइव करने वाले हैं, जहां पर हम चेक कर पाएंगे, अपने टोकन को देख पाएंगे कितना टोकन हमें यहाँ पे एलोकेट हुआ है। इसके पहले भी काफ़ी सारे जो ग्रास का अपडेट है वो मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पे दे चुका हूँ, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। काफ़ी सारा अपडेट है। यहाँ पे देखो आठ सात दो हज़ार तेईस को ही हमने ये GRASS MINING में ज्वाइनिंग वगैरह किया था और उसके बाद से ये सारा कुछ अपडेट है वो मैं आपको देते आ रहा हूँ, ठीक है। तो अपडेट जानने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा डेफिनेटली, अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आपको यहाँ पे कुछ एरर आ रहा है, जैसे कि देख सकते हो मेरे साथ भी यहाँ पे कुछ एरर आ रहा था। मैं अपना सेम ईमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डाल के लॉगिन कर रहा था और यहाँ पर देख सकते हो एरर आ रहा है कि एरर यहाँ पे you are not registered with us. तो ऐसा एरर काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इवन भाई मेरे साथ जब ऐसा हो रहा है तो जो नए अकाउंट होंगे या फिर जो पुराने अकाउंट होंगे उनके साथ भी ये एरर देखने को मिलेगा। और मुझे कमेंट्स भी आ चुके हैं कई सारे कि भाई मेरे साथ ऐसा एरर आ रहा है, तो मैंने अपने जो एरर है वो कैसे फिक्स किया तो इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों ये है मेरा ग्रास का अकाउंट जहां पर मैंने ओपन कर लिया और मेरा अभी जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली यहाँ पे काम कर रहा है, कोई भी दिक्कत अभी नहीं है। जस्ट ही ये ओपन हुआ है भाई। मैं ऑलमोस्ट पंद्रह दिन से यहाँ पे स्टक था, ओपन ही नहीं हो रहा था, एरर आ रहा था कि आप यहाँ पे रजिस्टर्ड नहीं हो। मैंने ट्राई किया, यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का यूज़ किया। फॉरगेट पासवर्ड जब मैं कर रहा था तो भाई जो ईमेल से मैंने यहाँ पे ज्वाइन किया था ना, उस ईमेल पे मेरा लिंक जा रहा था, लेकिन भाई यहाँ पे लॉगिन नहीं हो पा रहा था, ठीक है। पासवर्ड मैं चेंज कर लेता था बट लॉगिन नहीं होता था। अब आप ही सोचो यहाँ पे जब फॉरगेट पासवर्ड करने पे उसका वेरिफिकेशन लिंक जा रहा है ईमेल पे, तो फिर हम रजिस्टर्ड कैसे नहीं हुए, क्यों ये एरर हमें देखने को मिल रहा है कि you are not registered with us. तो भाई यहाँ पर देखो ये आपको एक चैट का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देता है, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे यहाँ पे बात किया। आप देखो यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे मैंने लास्ट में लिखा है कि thank you it's open now, thank you so much. और ये आज का ही कुछ टाइम पहले का यहाँ पे चैट है और यहाँ पे बोल रहा है कि हैप्पी टू हेल्प, इन्होंने रिप्लाई किया है we will go ahead and close this ticket now, if you need any help future feel free to open new one. Okay, तो मैं यहाँ पे थैंक्स लिख देता हूँ सबसे पहले, उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। दोस्तों यहाँ पे चैट पे आप क्लिक करोगे, ठीक है, तो ऊपर आप देखो यहाँ पे आपको मैसेज आएगा हाई नीड असिस्टेंस। यहाँ पे आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है लॉगिन अकाउंट इशू, ठीक है। ये जैसे आप सेलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पे बोलेगा कि आप डिस्क्राइब करो, तो ऑटोमेटिक यहाँ पे सेलेक्ट करने का ऑप्शन रहेगा कौन सा आपका प्रॉब्लम है, तो ये वाला जो प्रॉब्लम है वो आप सेलेक्ट करना। Error login in you are not registered with us, ये वाला ऑप्शन आप सेलेक्ट करना। उसके बाद ये सारा ऑटोमेटिक आएगा ये। उसके बाद ये पूछेगा कि क्या ये हेल्पफुल रहा, तो आप यहाँ पे नो को सेलेक्ट करना। उसके बाद फिर से पूछेगा कि did you request to delete your account, आप अपने अकाउंट को डिलीट करने का ट्राई किए थे, तो मैंने यहाँ पे नो कर दिया है। उसके बाद नो प्रॉब्लम बोल रहा है और यहाँ पे बोल रहा है कि कुछ डिटेल्स आप यहाँ पे शेयर कीजिए, ठीक है। तो सबसे पहला तो डिस्क्रिप्शन है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि when I am trying to log in my account it's saying not registered with us error, ठीक है। मैंने जो भी प्रॉब्लम था वो एक्सप्लेन किया। उसके बाद नेम था, नेम मैंने दिया, ईमेल एड्रेस दिया, यहाँ पे यूज़र नेम दिया। ये सारा कुछ देने के बाद इन लोगों ने बोला कि हम यहाँ पे एक नए जो असिस्टेंट है उससे आपका जो टिकट है वो यहाँ पे सेंड कर रहे हैं और वो आपको असिस्ट करेगा। तो उसके बाद ये बोल रहे हैं कि आप अपना जो यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट है वो आप शेयर करो। तो जो आपको एरर दिखाई दे रहा होगा ना, you are not registered with us along with your email address और जो भी पासवर्ड है वो आप यहाँ पे डालोगे। सेम जो मैंने आपको शुरू में स्क्रीनशॉट दिखाया ना, वही सेम स्क्रीनशॉट आप यहाँ पे डाल देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे उनका मैसेज आया, फिर उन्होंने हेल्प करना स्टार्ट किया। तो सबसे पहले भाई इन लोगों ने, इन्होंने बोला have you try to log in using your user name, तो क्या आपने ईमेल एड्रेस को छोड़ के बाकी यूजर नेम से लॉग इन करने का कोशिश किया? तो मैंने वो भी ट्राई किया, बट यहाँ पे मुझे सेम एरर देखने को मिल रहा था। अब यहाँ पे फिर से बोला कि ये आ, कुछ स्टेप्स है, इसे आप फॉलो करके देखो। सबसे पहले बोला कि क्लियर कुकीज़ केच जो डेटा है वो आप क्लियर करके देखो। उसके बाद आप जो अपना ग्रास अकाउंट है वो किसी और ब्राउज़र में या फिर इसी ब्राउज़र की इंकॉग्निटो मोड में ट्राई करके देखो और साथ साथ अपना जो ब्राउज़र है उसे अपडेट करके देखो। मैंने ये सारा चीज़ यहाँ पे ट्राई कर लिया भाई, बट कुछ भी यहाँ पे काम नहीं कर रहा था। फिर से मैंने यहाँ पे बोला कि मैंने इंकॉग्निटो मोड भी ट्राई कर लिया है, डिफरेंट ब्राउज़र भी ट्राई कर लिया है, मैं यहाँ पे लॉगिन नहीं कर पा रहा हूँ। और ये भी बताया कि मैं यहाँ पे बीस दिन से ज़्यादा इस प्रॉब्लम के साथ जूझ रहा हूँ, तो प्लीज़ हेल्प करो, ठीक है। तो यहाँ पे उसके बाद कुछ टाइम लिया और यहाँ पे मुझे बोला कि could you try to relog in your account. तो यहाँ पे भाई मैं दोबारा से जैसे ट्राई किया ना, मेरा अकाउंट यहाँ पे लॉगिन हो गया और यहाँ पे थैंक यू का भी मैंने बोल दिया, ओके। तो इस तरीके से दोस्तों मैंने यहाँ पे चैट किया और इसी तरीके से आपको भी यहाँ पे चैट करना है। कोई भी दूसरा आपको हेल्प नहीं कर सकता। आप चिल्लाते रहते हो ना कमेंट में प्लीज़ हेल्प प्लीज़ हेल्प, ना मैं कर सकता हूँ, कोई भी आपका हेल्प नहीं कर सकता है। जो भी प्रोजेक्ट ऑनर है भाई वही आपका हेल्प करेगा। मेरे साथ भी सेम प्रॉब्लम हो रहा था और मैंने आपको सॉल्यूशन बता दिया। मैंने इस तरीके से अपना जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे सॉल्व करवाया है। तो अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है भाई भाई आप इसी तरीके से इसका सॉल्यूशन जो वो ले सकते हो और इसी तरीके से आप अपने अकाउंट को लॉगिन कर सकते हो। दूसरा कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं है। इतना टाइम से आपने मेहनत किया है और अगर आपको ऐसा प्रॉब्लम देखने को मिल जाए भाई तो बहुत बुरा लगता है। इसलिए मैंने भाई काफ़ी वक्त से ऑलमोस्ट दो तीन दिन से मैं ट्राई कर रहा हूँ। कभी कभार ये ऑनलाइन नहीं होता तो इंस्टेंट हेल्प आपको नहीं मिलेगा, तो आपको ट्राई करते रहना है। अभी जस्ट मैंने यहाँ पे किया तो भाई ये पता नहीं ऑनलाइन था, मेरा लक अच्छा होगा, ऑनलाइन था और इंस्टेंटली मुझे हेल्प मिल गया। कई बार यहाँ पे टाइम लग जाता है। अभी के लिए आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे रिवार्ड के सेक्शन पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस को वेरीफाई कर लेना है, वैलेट को कनेक्ट कर लेना है, सोलाना वैलेट, फैंटम जो वैलेट होता है ना उसे आपको कनेक्ट कर लेना है और अपना ईमेल एड्रेस को यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है, वैलेट को ऐड कर लेना है। ये सब कुछ आपको कंप्लीट करके रखना है। इसका स्नैपशॉट टेकन हो चुका है ऑलरेडी और बहुत जल्द इसका Airdrop भी एलिजिबिलिटी चेकर लाइव हो जाएगा, जहां पर हम अपने टोकन को चेक कर पाएंगे। सो ये था दोस्तों वीडियो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को आप लाइक करें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, good bye.